नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों के बीच में जो कविता लेकर उपस्थित हुई हूँ, वो एक बूढ़ी माँ का दर्द दिखाने के लिए है कि एक बूढ़ी माँ किन परिस्थितियों से गुजरती है, क्या वो तकलीफ़ सहती है और जब बच्चे उन्हें फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं, तब उसके दिल पर क्या गुजरती है, ये महसूस करने की कोशिश करिएगा। बहुत कुछ है दिल में उसके भी, मगर वो कह नहीं पाती है, तुम्हारे भविष्य की चिंता उज आज भी वैसे सताती है। कोई सवाल करने से पहले उससे खुद को आईने में देख लेना, इस उम्र में भी तुम्हारी खातिर किस कदर वो कष्ट उठाती है। पलकों पे बिठा कर के तुमको हर पल पाला है जिसने, लड़खड़ाए जब कभी तुम तो संभाला है जिसने। मत लाओ अंधकार जीवन में उसके तुम, तुम्हारे जीवन में आखिर किया उजाला है जिसने। डगमगाते पगों से वो आज भी तुम्हें चाय पिलाती है, इस उम्र में भी तुम्हारी खातिर किस कदर वो कष्ट उठाती है। बचपना अब छोड़ो भी, जिम्मेदारी की बात करो, हर गम के घूंट को पी जाती जो उस बेचारी की बात करो। उसकी जगह पे तुम कभी खुद को रख कर देखो ना, दिखती नहीं खुली आंखों से जो तुमको उस लाचारी की बात करो। ये कैसा प्रेम तुम्हारा है कि तुमसे वो कुछ कह नहीं पाती है, इस उम्र में भी तुम्हारी खातिर किस कदर वो कष्ट उठाती है। वो देख रहा है उसका टूटा दिल उसकी उम्मीदों को, कि मत तोड़ो अब बची हुई दो चार और मुरीदों को। तुम्हारी नींद की खातिर जो रात रात भर जगती थी, मत उड़ाओ ना वृद्धावस्था में तुम उसकी नींदों को। बोझ तुम्हारे अहंकार का वो अपने सर पे उठाती है, इस उम्र में भी तुम्हारी खातिर किस कदर वो कष्ट उठाती है। जब तुम गुजरोगे उसी दौर से तब बात समझ आ जाएगी, माँ क्या होती है आखिर साक्षात समझ आ जाएगी। कोस रहे हो जिसको तुम छोटी छोटी बातों पर, जब परवरिश की जिम्मेदारी आएगी तब औकात समझ आ जाएगी। तुम ही ठोकर देते हो जिसे समझती वो वृद्धावस्था की लाठी है, इस उम्र में भी तुम्हारी खातिर किस कदर वो कष्ट उठाती है। इस उम्र में भी तुम्हारी खातिर किस कदर वो कष्ट उठाती है।